हाल ही के दिनों में WHO ने काफ़ी चिंता जाहिर की है neglected tropical disease को लेकर। ऐसे कुल 20 बीमारियां हैं जो WHO ने आइडेंटिफाई किए हैं और जो ट्रॉपिकल एरियाज़ में जनरली फैलती हैं और हम लोग ख़ास तौर से देखें तो उनको हमेशा नेग्लेक्ट करते रहे हैं। और ये बीमारियां ऐसी हैं जो लाखों करोड़ों की संख्या में लोगों की जान भी ले जाती हैं। तो neglected tropical diseases कौन सी हैं, वो टोटल 20 बीमारियां कौन कौन सी हैं, कौन कौन से पैथोजन्स हैं जिन्हें कॉज करते हैं, और WHO ने कौन सी ऐसी पहल की है जहां पर 2030 तक के टारगेट को बनाकर इन बीमारियों को दूर करने की कोशिश की जाएगी। ये सारा का सारा जो टॉपिक है विज्ञान तकनीकी यानी हेल्थ इशू से जुड़ा हुआ है। This is my lesson number 120। मेरा नाम डॉक्टर Ravi Agrahari, आप मुझे Unacademy के ऑनलाइन platform पर सुन रहे हैं। मेरी एक संस्था है पूर्वांचल आई के नाम से, जहाँ का मैं डायरेक्टर हूँ, जहाँ मैं आपको फेस टू फेस कक्षाएं दिल्ली के अध्यापकों की टीम के द्वारा देता हूँ। पिछले 18 वर्षों से आपको सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी करा रहा हूँ और हज़ार से अधिक विद्यार्थी सेलेक्ट हो चुके हैं। मेरी दो किताबें आती हैं, मैकग्रा हिल से प्रकाशित होती हैं, एक विज्ञान तकनीकी और दूसरा पर्यावरण की, जो आपको पढ़ना आवश्यक है। टेलीग्राम चैनल जो आप स्क्रीन पे देखते हैं, जहाँ पर आपको मेरे सारे पीडीएफ और वीडियो लिंक्स मिल जाते हैं। इसके अलावा Unacademy पे मेरे जो प्रोफाइल्स हैं वो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, जहाँ पर आपको मेरी स्पेशल क्लासेस प्लस ही क्लासेस मिल जाती है। मेरा कोड RAVIUPSC है, जब भी आप कोर्स को ज्वाइन करते हैं RAVIUPSC कोड को यूज़ करने पर आपको फीस में अतिरिक्त डिस्काउंट में दे दिया जाता है। Why Unacademy is the best option, क्योंकि बेस्ट एजुकेटर आपको मिल जाते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी चार्जेस मिल जाते हैं, अनलिमिटेड व्यूज़ मिल जाते हैं, लाइव मेंटरशिप मिल जाती है। 178 से अधिक विद्यार्थी 2021 की परीक्षा में Unacademy की मदद से एग्जाम को क्वालिफाई कर चुके हैं। इंडिया के बेस्ट एजुकेटर जो UPSC CSE classes लेते हैं, आप सबको Unacademy के platform पर मिल जाएंगे। तो आप सबके लिए एक अच्छा ऑप्शन है, आप घर बैठे Unacademy के सारे के सारे एक्सपीरियंस फैकल्टी को सुन सकते हैं। UPSC CSE के जो बैचेस हैं प्लस और आइकॉनिक, दोनों ही Subscription आपको दिए जा रहे हैं। इनमें से कोई भी कोर्सेज आपको लेना हो, RAVIUPSC कोड को यूज़ करें और अपने डिस्काउंट्स को भी लें साथ साथ। आइए बात करते हैं neglected tropical disease में क्या क्या चीज़ें आती हैं। देखिए, अगर हम neglected tropical disease के बारे में जानने की कोशिश करें तो नाम से ही बोल रहा है कि नेग्लेक्ट कर दिया जा रहा है ट्रॉपिकल डिजीज़ेस को। और ये बीमारियां इस तरह की बीमारियां हैं जो कि बहुत बड़े समुदाय को प्रभावित कर रही हैं। करीब करीब बहुत सारे ऐसे ट्रॉपिकल एरियाज़ हैं जहाँ पर इस तरह की समस्याएं होती हैं। लगभग लगभग एक बिलियन लोग, एक बिलियन लोग बहुत ज़्यादा संख्या में होती है, अरबों की संख्या में जो लोग हैं इससे प्रभावित हो रहे हैं। बहुत सारे ऐसे पैथोजेंस होते हैं जिनमें वायरस हो सकते हैं, बैक्टीरियाज हो सकते हैं, फंगी हो सकते हैं, बहुत सारे ऐसे परजीवी होते हैं जो इस तरह की बीमारियों को कॉज करते हैं। अगर इन बीमारियों के बारे में पूछें तो ये बहुत बड़ी मात्रा में हमारे हेल्थ के लिए इश्यूज़ हैं। इसके लिए बहुत सारे इश्यूज़ हैं जिसके पीछे, मतलब अगर माना जाए तो सोशल, इकोनॉमिकल, ये सारे के सारे इश्यूज़ हैं, कंस्ट्रेंट हैं, जिनकी वजह से इस तरह की बीमारियां ज़्यादा से ज़्यादा फैल रही हैं। ये बीमारियां एपिडेमियोलॉजी हैं। एपिडेमियोलॉजी का मतलब किसी पर्टिकुलर एरियाज़ में आपको बार बार मिल जाएंगी एपिडेमियोलॉजी लेवल पे, और एक बात बोलूँ तो इन्वायरमेंटल कंडीशन पे भी डिपेंड करती हैं। ज़्यादातर अगर neglected tropical disease की बात करें तो वेक्टर बॉर्न होती हैं, किसी एनिमल के द्वारा, किसी के द्वारा ही ये जगह से दूसरी जगह फैलती हैं और अपनी पूरी लाइफ साइकिल को मेंटेन करती हैं।
NTDs में कुल 20 बीमारियां हैं जो आपके सामने हैं। पहला बुरली अल्सर है जो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, पूरी आपकी स्किन पर अल्सर की तरह आपको सूजन टाइप का हो जाता है। इसके अलावा आप चागास डिजीज़ देख सकते हैं। चागास डिजीज़ को हम किसिंग बग डिजीज़ भी कहते हैं। ये ऐसे बग डिजीज़ होते हैं जिस बग का नाम है ट्रिटोमिन बग्स, इसका नाम है ट्राइट्रोमीन बग्स। और ट्राइट्रोमीन बग्स ऐसे होते हैं जो कि एक्चुअली इस बीमारी को कैरी करते हैं एक इंसान से दूसरे स्थान में। ओके, सो ट्राइट्रोमीन बग जो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और जो परजीवी है जो चगास डिजीज़ कॉज करता है उसका नाम है ट्रिपेनोसोमा क्रूजी, उसका नाम है ट्रिपेनोसोमा क्रूजी, वो भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। इस डिजीज़ में होता क्या है, आपकी आंख में सूजन आ जाती है, जो भी आप पिक्चर में आसानी से देख सकते हैं। अगली बीमारी है डेंगू और चिकनगुनिया। डेंगू चिकनगुनिया तो इतनी पॉपुलर बीमारी है कि आप मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ तक इन बीमारियों को देख सकते हैं। डेंगू और चिकनगुनिया दोनों ही विषाणुओं से होता है। डेंगू जो होता है वो फ्लेविविरिडी वायरस, जो कि फ्लेवी वायरस आता है। इसी हिसाब से जो चिकनगुनिया है वो टोगाविरिडी फैमिली है, अल्फा वायरस से आता है। सो फ्लेविविरिडी वायरस एक फैमिली है जिसमें फ्लेवी वायरस आता है जिससे डेंगू होता है, और टोगाविरिडी वायरस एक फैमिली है जिसके अंदर अल्फा वायरस आता है जिससे चिकनगुनिया होता है। दोनों केस में अगर हम देखें तो कौन सा मॉस्किटो है जो डेंगू और चिकनगुनिया कॉज करता है, तो दोनों ही केस में एडीज मॉस्किटो होते हैं। एडीज एजिप्टाई ही होता है वही मॉस्किटो जो कि दोनों केसेस में बीमारी को कैरी करता है। तो एडीज यहाँ पे भी मिलेगा, एडीज आपको यहाँ पे भी मिलेगा। इनका इंक्यूबेशन पीरियड डेंगू का 3 से 7 हफ्ते तक लग जाता है, यहाँ पर लगभग सिर्फ एक हफ्ते से 2 हफ्ते के अंदर ही। यानी चिकनगुनिया में सिम्टम्स जल्दी आ जाते हैं, डेंगू में भी करीब करीब, लेकिन डेंगू में थोड़ा और देर में भी सिम्टम्स आ सकते हैं। इंक्यूबेशन पीरियड वही बोलते हैं जब पहले दिन पैथोजन आपके शरीर में जाता है और जब जाकर बीमारी के फॉर्म में एक्सप्रेस होता है, उस ड्यूरेशन ऑफ टाइम को हम इंक्यूबेशन पीरियड कहते हैं। यहाँ पर आपको रिस्पिरेटरी प्रॉब्लम है, ऑर्गन फेल्योर है, इस तरह की दिक्कतें होती हैं डेंगू में। लेकिन चिकनगुनिया में आपको सीवियर अर्थराइटिस होती है, सीवियर अर्थराइटिस होती है, घुटनों में अच्छे खासे दर्द होते हैं। यहाँ आप में देखा जाए तो रैशेस वगैरह आपकी बॉडी में पड़ते हैं पर थोड़े कम होते हैं, कुछ लिम्स वगैरह के हिस्से में ही होंगे। यहाँ पर रैशेस पूरी बॉडी में देखा जाता है चिकनगुनिया में। इवन काफ़ी हद तक कहा जाए तो चिकनगुनिया और डेंगू में जो सिम्टम्स हैं वो काफ़ी हद तक सिमिलर होते हैं, तो चीज़ें बहुत ज़्यादा क्लियर भी नहीं होती हैं इन द बिगनिंग। अगली बीमारी है ड्रैकुन ड्रैकुनकुलियासिस। ड्रैकुनकुलियासिस को हम एक्चुअली गुइनिया वर्म बीमारी के नाम से जानते हैं। सो इसे गुइनिया वर्म के नाम से भी जानते हैं। ये एक पैरासिटिक इन्फेक्शन है जो कि गुइनिया वर्म से होता है। गुइनिया वर्म का नाम है ड्रैकुनकुलस मेडिनेंसिस। ये ज़्यादातर आपको जो बीमारी होती है कंटामिनेटेड वाटर से होती है। जो फ्लियास वगैरह होते हैं वो ड्रिंकिंग वाटर को कंटामिनेट कर लेते हैं, उनके जो लार्वा वार्वा होते हैं गुइना वर्म के वही पानी में छूट जाते हैं और वही कंटामिनेटेड पानी लेने से आपको बीमारी होती है, जो सिम्टम्स आप इस पैर पर देख सकते हैं। आइकोनोकोसस, आइकनोकोकोसिस। आइकनोकोकोसिस भी एक पैरासिटिक डिजीज़ है, परजीवी बीमारी है जो टेपवर्म्स के द्वारा होती है और इक्नोकॉकस टाइप जो टेपवर्म्स होते हैं उन्हीं के द्वारा ये बीमारी आइकनोकोकोसिस होती है। दो मुख्य टाइप की बीमारियां हैं, एक सिस्टिक आइकनोसिस और एक एल्वेओलर आइकनोसिस। ये आपकी कान में होता हुआ आपको दिखेगा, ये परजीवी आपको कान के अंदर दिखेगा। फूड बॉर्न ट्रिमेटोडियासिस क्या होता है? फूड बॉर्न ट्रिमेटोडियासिस जो होता है, ये इन्फेक्शन लगभग दो मिलियन लोगों को पर साल उन्हें कुछ ना कुछ डिसेबल कर रहा है और पूरी दुनिया से हर साल अगर बोलें तो मृत्यु कर रहा है। यानी लगभग लगभग बीस लाख लोग कह सकते हैं कि फूड बॉर्न ट्रिमेटोडियासिस से प्रभावित रहते हैं। इसके पीछे कारण क्या है? जो आप मछलियाँ खाते हैं और पूरी तरह से कुक नहीं होती हैं, या क्रस्टेशियंस या कुछ वेजिटेबल्स खाते हैं जो पैरासिटिक लार्वा वगैरह उनमें होता है, ठीक से भोजन तक कुक ना करने पर इनके ये, ये जो परजीवी होते हैं ऑलरेडी वहाँ पर जीवित रहते हैं। ज़्यादातर ये बीमारियाँ होती हैं ईस्ट एशिया में, साउथ अफ्रीका में, साउथ अमेरिका में ये बीमारियाँ ज़्यादा कॉमन है। इस बीमारी से होता कि आपको लीवर और लंग बीमारियाँ, लंग्स डिजीजेस हो जाती हैं। सो फूड बॉर्न ट्रिमेटोडियोसिस ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि बीस लाख लोगों को कहीं ना कहीं पूरी दुनिया में प्रभावित करता है। वहीं अगली बीमारी की तरफ चलते हैं तो ह्यूमन अफ्रीकन ट्रिपेनोसोमियोसिस। ये बीमारी जो होती है जिस परजीवी से होती है उसका नाम है ट्रिपेनोसोमा ब्राउसी। सीसी मक्खी होती है जो इस बीमारी को कैरी करती है और इससे आपको निद्रालु रोग, जिसे आप स्लीपिंग सिकनेस कहते हैं, इस तरह के सिम्टम्स हो जाते हैं। ये एक प्रोटोजोअन डिजीज़ है। प्रोटोजोआ समूह के अंदर ये पैथोजन आता है। लीशमैनियासिस भी एक प्रोटोजोअन डिजीज़ है और यहाँ पर जो पैरासाइट होता है वो लीशमानिया होता है और ये सैंड फ्लाई के काटने से फैलता है, जिसका सिम्टम आप हाथ पे देख सकते हैं। लेप्रोसी, जो कि कुष्ठ रोग या कोढ़ भी कहते हैं जिसे आप गांव में, ये आपके स्किन और आपके नर्वस सिस्टम को प्रभावित करता है, ऐसी बीमारी है। इसे सामान्य भाषा में हैंसन बीमारी के नाम से भी जानते हैं। लॉन्ग टर्म इन्फेक्शन होने पर जो माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री है या माइक्रोबैक्टीरियम लेप्रोमेटोसिस है, इन्हीं के द्वारा लेप्रोसी या कुष्ठ रोग की बीमारी आपको होती है। lymphatic filariasis क्या है? lymphatic filariasis जिसे आप हाथी पांव के नाम से भी जानते हैं, एलिफेंटियासिस भी कहीं कहीं गांव में लोग कहते हैं। ये राउंड वर्म के द्वारा होता है, जो गोल कृमियाँ होती हैं उनके लार्वा के द्वारा इस तरह की बीमारियाँ होती हैं। इसमें सिम्टम्स में आपको फीवर आना, बुखार चढ़ना, स्किन पे लेसन्स हो जाना, है ना, ये सारी के सारे सिम्टम्स lymphatic filariasis के नाम से जाने जाते हैं। अगली बीमारी है ये, फिर मैं बता रहा हूँ, neglected tropical disease में कुल बीस बीमारियां हैं जो कंसिडर किए गए हैं डब्ल्यू एच ओ की साइड से। माइसिटोमा क्या है? माइसिटोमा एक क्रॉनिक इन्फेक्शन है जो आपके स्किन में होता है। ये बैक्टीरियल भी हो सकता है और ये फंगल भी हो सकता है। जिस बैक्टीरिया के द्वारा माइसिटोमा होता है उसका नाम है एक्टिनोमाइसिटोमा और जिस फंगी से होता है उसका नाम है यूमाइकिटोमा।
ये दोनों के दोनों जो पैथोजेंस होते हैं बैक्टीरियल फंजी, दोनों ही माइसीटोमा नामक बीमारी कॉज करते हैं। स्किन में लम्स का आ जाना, पेनलेस पेनलेस एरिया डेवलप हो जाता है आपकी स्किन में, वीपिंग साइनसेस होना, है ना। इनके जो ग्रेन्स वगैरह होते हैं, जो इनके जो पार्टिकल्स होते हैं, जब इनसे डिस्चार्ज होते हैं तो किसी बॉडी में टच होने पर लिविंग ऑर्गेनिजम्स वहाँ से फूड लेते हैं और आपको इन्फेक्ट करते हैं। ज़्यादातर बीमारी आपके पैरों में देखी जाती है, eighty percent occur in the foot feet. अगली बीमारी की तरफ आपको लिए चलते हैं। अगली बीमारी का नाम है क्रोमोब्लास्टोमाइकोसिस। क्रोमोब्लास्टोमाइकोसिस क्रोमोब्लास्टोमाइकोसिस एक तरह से क्रॉनिक इन्फेक्शन है जो क्यूटेनेशियस और सबक्यूटेनेशियस इन्फेक्शन देता है। क्यूटेनेशियस सबक्यूटेनेशियस मतलब आपकी स्किन में बाहर की तरफ या स्किन के अंदर की तरफ ये इन्फेक्शन होता है। यहाँ पर आपको बीमारी के बारे में बताऊँ तो यहाँ पर डिफरेंट टाइप्स के जो फंगी होते हैं वो डिफरेंट तरह के स्किन से प्रॉब्लम आपको देते हैं, जो पॉलीमार्फिक कंडीशन हो सकती है। Lesions are clinically polymorphic. Polymorphic मतलब डिफरेंट जगह पर डिफरेंट तरीके से बीमारी हो सकती है। मोस्ट फ्रीक्वेंट जो होता है नोडुलर हो सकता है, वेरिकोसस हो सकता है, ट्यूमरल हो सकता है। ये लेसेंस जो होते हैं, जो धारियाँ या जो उभार आपके स्किन पर होते हैं, वो इनमें से किसी भी तरह के हो सकते हैं। पर यह हाँ, ये बीमारी बहुत धीरे धीरे फैलती है। क्रोमोब्लास्टोमाइकोसिस ध्यान रखिएगा। ऑन्कोसेरियोसिस, ऑन्कोसेरियोसिस को हम रिवर ब्लाइंडनेस के नाम से भी जानते हैं। ये इन्फेक्शन जो होता है एक पैरासिटिक वर्म है जिसका नाम है ऑन्किएरा वॉल्वुलस, इनके द्वारा होता है। अगली बीमारी, चौदहवीं बीमारी जो कि neglected tropical disease पर लिया था, उसका नाम है rabies, scabies and other ectoparasitosis. ये एक वायरल इन्फेक्शन है, विषाणु जनित रोग है, सलाइवा के द्वारा फैलता है, जानवरों के सलाइवा के द्वारा फैलता है। और ये जानवरों के जो सलाइवा के द्वारा फैलता है ये आपके ब्रेन में जाकर सूजन तक कर सकता है। इसमें आईची रिसेस रैसेस हो जाते हैं, खुजलियाँ होती हैं, और जिस माइस से ये बीमारी होती है उसका नाम है सार्कोप्टेस स्केबियाई। सार्कोटिस स्केबियाई, स्केबियस के बारे में बात कर रहा हूँ। अगली बीमारी है जिसको आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, जिसका नाम है साइकोस्टोमियोसिस। साइकोस्टोमियोसिस ऐसी बीमारी है जिसमें स्नेल फीवर, बेलहार्जिया, कैटाहिमा फीवर, इन सारे नामों से भी इसे जानते हैं। तो साइटोस्टोमियोसिस को स्नेल फीवर, बेलहार्जिया और काटाइमा फीवर के नाम से जानते हैं। ये ऐसी बीमारी है जो कि फ्लैट वर्म्स के द्वारा होती है, चपटे कृमि के द्वारा, जिसका नाम है साइटोसोम्स। ज़्यादातर आपके यूरिनरी इन्फेक्शंस और इंटेस्टाइनल वाले पार्ट को प्रभावित करता है। इससे कौन कौन से सिम्टम्स होते हैं? आपके पेन में, पेट में दर्द होता है, एब्डोमिनल पेन होता है, डायरिया होती है, ब्लडी स्टूल होते हैं और साथ साथ यूरिन में भी ब्लड निकलता है। सॉइल ट्रांसमिटेड हेलमिंथियासिस कौन कौन से हैं? सॉइल ट्रांसमिटेड हेलमिंथियासिस यानी कृमियों में आपको जनरली राउंड वर्म्स मिल जाएंगे, जिनको हम गोल्ड कृमि कहते हैं। They are transmitted by soil. होता क्या है, अगर कोई कंटामिनेटेड फीकल वेस्ट है वगैरह है, उनके एग्स वगैरह जो होते हैं उनके माध्यम से फीकल वेस्ट से मल पदार्थ के साथ निकलते हैं और वो हवा से डिस्पर्स होते हैं। और बच्चे बच्चे और ये लोग क्या करते हैं, इन कंटामिनेटेड चीज़ों को हमेशा देखे चीज़ों को उठा के मुंह में डाल देते हैं, तो कहीं ना कहीं इस तरह की बीमारियाँ आपको देती हैं।
स्नेक बाइट एवनोमिंग, देखिए स्नेक बाइट तो बड़ा कॉमन है पूरे भारत में, क्योंकि आपको यहाँ स्नेक अच्छे खासी मात्रा में मिलते हैं और ये जानलेवा भी हो सकता है। अभी डिपेंड करता है उसके वेनम्स में, उसके जहर में। स्नेक का वेनम एक्चुअल जो होता है उसमें क्या होता है, तो प्रोटीन होता है, उसमें प्रोटीन होता है और साथ साथ बहुत सारे टॉक्सिक सब्सटेंस भी होते हैं। इसको भी neglected tropical disease की लिस्ट में रखा गया है। अगले tropical neglected disease, neglected tropical disease NTD disease में बात करें तो टीनियोसिस या सिस्टर साइकोसिस के नाम से भी जानते हैं। एक और बीमारी है जो आपके इंटेस्टाइन वाले पार्ट को इफेक्ट डालता है। ज़्यादातर जो एडल्ट टेपवर्म्स होते हैं वही इस तरह की बीमारी कॉज करते हैं। इसमें फिलहाल सिम्टम नहीं भी हो सकता है और हो सकता है बहुत हल्के फुल्के सिम्टम्स आपको टीनियोसिस नामक बीमारी में दिखें। अगली बीमारी का नाम है ट्राइकोमा। ट्राइकोमा जो होता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है जो कि आपकी आई आईज में होता है और जिस बैक्टीरिया के द्वारा होता है उसका नाम है क्लेमाइडिया ट्रैकोमैटिस। उसका नाम है क्लेमाइडिया ट्रैकोमैटिस। एक और बीमारी है जो कि लास्ट बीमारी आपको जानना होगा पूरे एनटीडी बीमारी में, उसका नाम है यॉस। ये क्रॉनिक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, एंडेमिक होता है, सिर्फ एक ही किसी लोकेशन पर जहाँ होता है जनरली वहीं मिलता है। ये बैक्टीरिया जो होते हैं स्पाइरल होते हैं दिखने में, जो कि ट्रिपोनेमा नामक जीनस के अंदर आते हैं। यॉस मोस्ट कॉमन इन्फेक्शन है, कई तरह के इन्फेक्शन यॉस के अंदर देखने को मिलते हैं। इंडिया को यॉस फ्री काफ़ी पहले बोला जा चुका है, बट स्टिल अभी भी कई केसेस यॉस के देखे जा रहे हैं। अब बात ये होती है सारी की सारी बीमारियां मैंने आपको 20 लिस्ट तो दे दी जो कि डब्ल्यू एच ओ ने एनटीडी बीमारियों के अंदर रखा था। हो सकता है आपके पेपर में इन बीमारियों से पूछते कौन से ऐसे हैं जो एनटीडी की लिस्ट में आते हैं या कौन से नहीं आते हैं, तो इसके लिए थोड़ा सा तैयार रहिएगा। असल में जो एनटीडी डिजीज होती हैं, neglected tropical disease, किन को होती हैं? खासतौर से उन पॉपुलेशन को जिनको नेग्लेक्ट कर दिया जाता है, किया नहीं जाता है, ये कहीं ना कहीं नेग्लेक्ट हो जाती हैं किसी ना किसी तरीके से। इनके पीछे कारण क्या है? इनका एजुकेशनल सिस्टम अच्छा नहीं होता, इनमें प्रोफेशनल अपॉर्चुनिटीज़ जो होती है वो कम मिलती है, जैसे वैक्सीनाइजेशन, इस तरह की चीज़ें यहाँ पर नहीं है ज़्यादा। Almost, almost absent from the global health agenda से पूरी तरह से अलग रहती हैं। जो दुनिया में जो हेल्थ एजेंडा लाया जाता है वो भी वहाँ तक नहीं पहुँच पाते हैं। इनके पास बहुत लिमिटेड रिसोर्सेज होते हैं। ज़्यादातर आप कह सकते हैं जो फंडिंग एजेंसीज भी होती हैं उनकी मदद से भी इन लोगों को इस तरह कोई फ़ायदा नहीं मिलता, क्योंकि काफ़ी हद तक इग्नोर्ड हो जाती हैं। ऐसी बहुत सारी जगह हैं, जैसे कोई कबीला, कोई इस तरह की जगह है, कोई, अ, मतलब इस तरह का एकदम अलग किनारा, किनारा पूरा एरिया, वो पूरा का पूरा एरिया रह जाता है काफ़ी बार। और ये एरिया ज़्यादातर आपको रूरल एरियाज़ में फैलता हुआ दिखेगा। वहाँ के जो रूरल एरियाज़ होते हैं वहाँ पर इस तरह की चीज़ें फैलने को मिलती हैं। रीज़न वहाँ पे आप देखें तो क्लीन वाटर नहीं है, सैनिटेशन प्रॉपर नहीं है, तो कहीं ना कहीं वहाँ पे पूरी तरह से घटिया क्लाइमेट पूरा का पूरा मेंटेन हो रखा है। इन एरियाज़ में without a quality health care आपको देखा जाए। और यहाँ पर दूसरी चीज़ यह है कि यहाँ लोग बहुत गरीब हैं जो उन एरियाज़ में रहते हैं।
डब्ल्यू एच ओ ने एक रोड मैप तैयार किया जो मैं आपको बता रहा था, जिसको लेकर जो करंट अफेयर्स का टॉपिक बनाया 2021 से 2030 का। ये 2021 से 2030 तक बहुत ही इंटीग्रेटेड तरीके से हम इन बीमारियों को दूर करने का प्रयास करेंगे। यहाँ तक कि जो सतत विकास का जो लक्ष्य है, लक्ष्य नंबर 3, वहाँ पे एक रोड मैप भी तैयार किया गया जहाँ पर इस तरह की बीमारियों को दूर करने का प्रयास पूरी दुनिया से होगा। वर्ल्ड हेल्थ असेंबली रेजोल्यूशन 66.12 2013, यहाँ पर W H O member states जो भी हैं पूरी तरह से एड्रेस कर रहे हैं जो एन टी डी टाइप की चीज़ें हैं जो आ रही हैं neglected tropical disease को, इन ये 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 इसके अंतर्गत इन चीज़ों को बताने की कोशिश की गई है। W H O has supported a global community, specially जिस तरह से अगर आपको प्लानिंग, फाइनेंसिंग या किसी योजना को लाने में कोई दिक्कत है, उसको मैनेज करने में दिक्कत है, इन सारी चीज़ों में आपको मदद कर रहा है कौन? डब्ल्यू एच ओ। ये भी ध्यान रखिएगा। इवन अगर एन टी डी रोड मैप की बात करें, यानी neglected tropical disease की बात करें 2021 से 2020 के बारे में, तो जो नए रोड मैप हैं 2021 से 2030 के लिए, जरा समझिएगा, इसमें पूरी तरह से कोशिश की जा रही है कि 2030 तक दुनिया को काफ़ी हद तक हम इन एन टी डी बीमारियों से मुक्त कर दें। एन टी डी बीमारियां जो प्रोग्राम है खासतौर से मार्जिनलाइज कम्युनिटीज़ के लिए हैं, जो पूरी तरह से वंचित रह जाते हैं, खासतौर से प्रायोरिटाइज, प्रायोरिटाइज्ड उनको करना चाहिए, है ना, उनकी प्रायोरिटी देनी चाहिए, जो कि बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो डिसएडवांटेज ग्रुप्स हैं या लोग हैं जो पूरी तरह से इस तरह के प्रोग्राम से या जो भी हेल्थ प्रोग्राम्स होते हैं उनसे उनसे अछूते रहते हैं। अब 2030 के ग्लोबल टारगेट्स क्या हैं जो डब्ल्यू एच ओ ने ntds के लिए बनाया है? पहला तो 90% तक लोगों में प्रॉपर तरीके से ट्रीटमेंट पहुंचाया जाए ताकि ntds को कम किया जा सके 2030 तक। 100 ऐसे कंट्री को पकड़ा जाए जहां पर एनटीडी पूरी तरह से समाप्त किया जाए। दो ऐसी बीमारियां हैं जिनको पूरी तरह से समाप्त करना है पूरी दुनिया से। 100 कंट्री से तो सारी बीमारी करनी है, लेकिन दो बीमारी तो पूरी तरह से करनी है, ड्रैकुनकुलियासिस और यॉस। 75% कम करना है डिसेबिलिटीज़ को, जो एडजस्टेड लाइफ ईयर्स डेलीज रिलेटेड आप ntds हैं, उनको 75% तक कम करना है। अब बात होती है इन बीमारियों को दूर करने के लिए किस किस तरह की दिक्कतें आएंगी या दिक्कतें आ रही हैं या इस तरह की बीमारियां क्यों हो रही हैं। तो पहला, जिस हिसाब से लगातार जलवायु परिवर्तन हो रहा है, दूसरा बहुत सारे कन्फ्लिक्ट्स हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी कन्फ्लिक्ट हैं। जैसे लोग कहते हैं कि अगर पोलियो का वैक्सीन ले लेंगे, मतलब मैं एक कहानी सुना रहा हूँ, तो लोग जो होंगे वो बाज हो जाएंगे, मतलब इस तरह की चीज़ें हैं और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें, बहुत कन्फ्लिक्ट्स भी हैं। इमर्जिंग जूनोटिक डिजीजेज भी लगातार बढ़ रही हैं, इन्वायरमेंटल हेल्थ थ्रेट्स हो रहे हैं, सोशियो इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ हैं जो हर जगह हर जगह है, तो पैसा नहीं है, इस तरह की दिक्कत है। सोशली लोग उस चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं करते हैं, प्रॉपर हाउसिंग एडिक्वेट नहीं है, तो सैनिटेशन वगैरह ठीक से नहीं है, टॉयलेट्स नहीं है, सेफ वाटर नहीं है, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं neglected tropical disease के पीछे कारण बनती हैं।
ये पूरा का पूरा पीडीएफ आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से ले सकते हैं, जिसका लिंक मैंने यहाँ पर आपको शेयर कर दिया, बता दिया है। मेरा Unacademy प्रोफाइल पर जो आपको पूरे के पूरे वीडियोस मिल जाएंगे, जहाँ पर आप मेरी प्लस की क्लासेस, प्लस की क्लासेस के अलावा स्पेशल क्लासेस देख सकते हैं, वो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। आप मुझे यहाँ जरूर फॉलो करें। मेरा कोड RAVIUPSC है। जब भी किसी कोर्स को ज्वाइन करते हैं, Ravi UPSC course को, कोड को यूज़ करने पर आपको फीस में अतिरिक्त 10% तक डिस्काउंट मिल जाता है। UPSC CSE note 2.0 updated Unacademy अब आपको नए कोर्सेज के साथ दे रहा है। 0% EMI के साथ लोन फैसिलिटी भी है जो Unacademy आपको देता है। UPSC CSE का अगला कॉम्बैट 21 अगस्त को है, 11 बजे, भूलिएगा नहीं। Ravi UPSC code के साथ इस कॉम्बैट को यूज़ कीजिएगा। यहाँ पर आपको बहुत सारे स्कॉलरशिप भी मिल जाते हैं। ये एक आपके लिए टेस्ट है जो Unacademy आपको देता है। Unacademy Prayaas के नाम से Unacademy आपको 2022 के लिए जितने भी विद्यार्थी मेंस परीक्षा के लिए जा रहे हैं, आपको एक अच्छा एक्सपीरियंस होने वाला है। 22 से 25 अगस्त को Unacademy आपको एक मेंस का टेस्ट भी ऑर्गेनाइज करा रहा है दिल्ली, जयपुर और लखनऊ में। इसके लिए इनरोल करें as soon as possible. Optional courses Unacademy आपको दे रहा है, डिफरेंट तरह के ऑप्शंस आपको दिए जाते हैं। ऑप्शन में स्कोर करना बहुत ज़रूरी है, आप सब जानते हैं। आप दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा मेरे courses science, tech, environment, agriculture, इन कोर्सेज को सुनने के लिए आप लगातार मुझे Unacademy के प्लस platform पर सुनते रहें। और जब भी आप मुझे ज्वाइन करना चाहते हैं, मुझे सुनना चाहते हैं, तो Ravi UPSC code को यूज़ करें। So thank you everyone, kindly subscribe the channel, like and share this video. इस पीडीएफ को डाउनलोड करना ना भूलें। इस पीडीएफ को जाकर टेलीग्राम ग्रुप से ले लें। बेल आइकॉन को जरूर जरूर बजाएं, जिससे मतलब जरूर क्लिक कर लें, क्योंकि आपको आगे के नोटिफिकेशन लगातार मिलते रहेंगे। सो धन्यवाद दोस्तों, अगले लेसन में आपके साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, खुश रहें, मस्त रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद।